दोस्तों, आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आता हूँ दोस्तों, आज के इस video में मैं आप लोगों को जितने भी Purvanchal Bank के रिगार्डिंग जितने भी डाउट हैं सारे क्लियर करने वाला हूँ। जितने कमेंट मेरे को सब video में मिले हुए हैं वो मैं एक एक कमेंट पढ़ के सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ। जिन जिन लोगों ने कमेंट किया था सबका कमेंट आज मैं रीड करूँगा और सबके क्वेश्चन का आंसर करने वाला हूँ। तो बने रहिएगा video में। video अच्छा लगे video को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। दोस्तों अगर मैं वाई टी स्टूडियो ओपन करता हूं तो मेरे को बहुत सारे कमेंट यहां पे मिले हुए हैं जो Purvanchal Bank के रिकॉर्डिंग ही है। मैं सारे कमेंट का आंसर करने वाला हूं। अगर दोस्तों यहां पे जाता हूं तो इन भाई साहब ने कमेंट किया है एस एस आर इलेवन ने कि भाई आज पंद्रह हो गया, चालू अभी भी नहीं हुआ है। इनके कहने का मतलब कि Purvanchal Bank का ATM UPI अभी भी चालू नहीं हुआ है, कब चालू होगा? तो भाई आप लोग को बताना चाहूँगा कि ये अभी तक ऑफिशियली कोई भी न्यूज़ नहीं मिली है मेरे को। जैसे ही कोई न्यूज़ मिलती है बैंक की तरफ से मैं तुरंत आप लोगों को बताऊंगा। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरे पास Purvanchal Bank का सी एस पी है, इसलिए मेरे को अपडेट कोई भी आता है तो सबसे पहले पता चल जाता है। इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और कोई भी new update आता है तो मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूंगा। सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाता। नेक्स्ट कमेंट की ओर चलते हैं। अंकित चौहान, इन्होंने कमेंट किया हो कब चालू होगा भाई, मैंने इसका आंसर आपको ऊपर ही कर दिया। उसके बाद फिर आ-, आरिफ अंसारी ने कमेंट किया भाई 13 दिसंबर को बीस हज़ार दुबई से Purvanchal Bank में ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र हुआ है, तो वो पैसा अकाउंट में पहुंचेगा या फिर वापस चला जाएगा, प्लीज़ रिप्लाई दो। भाई आप लोगों को सबसे पहले आपको हर्ट देना चाहूँगा। गाइज मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पेमेंट दुबई से ट्रांसफ़र किया गया है आपके Purvanchal Bank में तो ये पैसा आपका रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि अभी अगर कुछ लोगों का अकाउंट चालू कर दिया गया, अगर आपका अकाउंट भी उन्हीं अकाउंटों में से होगा तो आपका पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा, अदरवाइज़ वो रिटर्न हो जाएगा आपका पैसा। उसमें आप लोगों की टेंशन की आपकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट कमेंट की ओर बढ़ते हैं। इन नेक्स्ट कमेंट है कि भाई ने कमेंट किया कि भाई तुम्हारा फुल सपोर्ट है। भाई थैंक यू सो मच, आप सब लोग ऐसे ही प्यार बनाए रखना। नेक्स्ट कमेंट की ओर चलते हैं। ये पूछ रहे हैं राहुल करवर, ये कुछ इनका नाम है, ये पूछ रहे हैं कब तक ठीक हो जाएगा। भाई इसका तो ऑफिशियली मुझे भी कुछ नहीं पता है, बैंक की तरफ से अभी कुछ भी मेरे को आ, इन न्यूज़ नहीं मिली है। जैसे मिलेगी मैं आप लोगों को पक्का बताऊंगा। फिर राजेंद्र कुमार भाई कमेंट करते हैं, इन्होंने ये पूछते हैं कि क्या सबका यूपीआई नहीं चल रहा है, नए ना ही एटीएम काम कर रहा है, ना ही नेट बैंकिंग। इनका कहने का मतलब यही है, आधार कार्ड से भी इनका कहने का मतलब पैसा नहीं निकल रहा। तो आपको मैं बताना चाहूँगा राजेंद्र कुमार जी कि आधार कार्ड से पैसा निकल रहा है, बहुत सारे लोगों का पैसा निकलना कल से ही स्टार्ट हो गया है। आप एक बार बैंक में जाके चेक कर लीजिए या कहीं भी दुकान पे जाके आप चेक कर सकते हैं, आधार कार्ड से काफ़ी लोगों का पैसा निकल रहा है, हो सकता है आपका भी निकल रहा हो। और यूपीआई नहीं चल रहा, ये तो आपको भी पता है कि अभी Purvanchal Bank का सर्वर डाउन हो गया है और वो मैनेजर साहब जो भी बैंक के ओनर है उन्होंने बंद कर दिया है, क्योंकि अभी वो Bank of Baroda में शिफ्ट हो चुका है। अब नेक्स्ट कमेंट की ओर बढ़ते हैं। ये भाई पूछ रहे हैं अमित पांडे, ये पूछ रहे हैं कि भाई कोई टोल फ्री नंबर भी है उनका, टोल फ्री नंबर भी है उनका, नहीं लग रहा है उस नंबर पे, बहुत दिक्कत है भाई यार, कुछ जुगाड़ से पता करो कब तक चालू हो जाएगा। भाई आपको मैं बता दूं, जुगाड़ से पता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे जैसे ही कोई अपडेट आती है मुझे तुरंत पता चल जाएगा बैंक की तरफ से, क्योंकि मेरे पास सीएसपी है इस Purvanchal Bank का। नेक्स्ट कमेंट है मोहित एडिटर टेक्निकल की तरफ से, एटीएम कार्ड video. इनके कहने का मतलब है कि एटीएम कार्ड चेंज करना पड़ेगा या नहीं, उसके ऊपर वीडियो बनाओ। ओके भाई मैं बनाता हूँ। उसके बाद नीचे टी ए आर्मी भाती, भाई इन्होंने पता नहीं क्या सोच के लिखा है, पर जो भी लिखा है आप पढ़ सकते हैं। इन्होंने लिखा हुआ है साले सब फेक है। कोई बात नहीं ब्रो, अगर आपको लगता है कि फेक है तो आप मत देखिए मेरी वीडियो, क्योंकि आपको शायद नहीं पता कि Purvanchal Bank का इस समय क्या हाल हुआ पड़ा है, कितने लोग अभी इससे परेशान हैं। तो अगर आपको लगता है कि ये फेक है तो आप मेरी वीडियो बिल्कुल भी मत देखिए, मैं बिल्कुल भी आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। उसके बाद नेक्स्ट कमेंट है कि मिस्टर रुस्तम की तरफ से 10 तारीख को पैसा अकाउंट में भेजा गया है, वह उस अकाउंट में पहुंच गया होगा या नहीं। तो आपको मैं बता दूं कि 10 तारीख को पैसा अगर भेजा है आपने और पैसा चला गया है तो फिर वो आपको कुछ ना कुछ दिए होंगे, रसीद वगैरह कुछ दिए होंगे, अदरवाइज़ अगर नहीं दिए हैं तो पैसा आपका ट्रांसफ़र नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट कमेंट है राहुल निराला की तरफ से, बैंक वाले कब सॉल्व करेंगे भोसड़ी के। इन्होंने गाली दिया हुआ है, बट गुस्से में अभी हर कोई है, इन्होंने गाली दिया तो इसे गलत वे में मत लीजिएगा। इन्होंने केवल अपने आ, जो है विचार को यहाँ पे प्रकट किया हुआ है। भाई जब चालू हो जाएगा तब आपको पक्का पता चलेगा। नेक्स्ट नबी गुलाम, इन्होंने कमेंट किया किया हुआ है, आप देख लीजिए। अबे साले कल से ही आधार कार्ड से पैसा निकल रहा है। तो आपको मैं बता दूं नबी गुलाम जी, अगर आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं तो ये वीडियो मैं चौदह तारीख को ही बनाया हुआ था, पर मुझे टाइम ना मिलने की वजह से मैं इसे अपलोड कर पाया पंद्रह तारीख के सुबह में। तो पंद्रह चौदह तारीख से ही आधार से पैसा निकल रहा है, लेकिन आपको इसमें ऐसा कहने की कोई ज़रूरत नहीं, बट फिर भी अगर आपने कहा फिर भी अच्छा है, आपने मेरी वीडियो पे कमेंट किया, thank you very much. Next comment की तरफ चलते हैं। ये नुमन खान, भाई अभी भी नहीं हो रहा, भाई जब होगा तो पता चल जाएगा आपको भी, इसका मैंने आप लोगों को आगे ही बता दिया। उसके बाद राजू पटेल कहते हैं कि भाई तुम जो तुम्हें, तुम तो कहाँ से पता, तुमको कहाँ से पता चला कि आधार से दस हज़ार रुपये निकल सकता है? तो भाई मैं आपको बता दूं, मेरे पास सीएसपी है Purvanchal Bank का, मुझे तुरंत पता चल जाता है कि अभी आधार से पैसा निकल रहा है या नहीं निकल रहा, क्योंकि अगर निकलता है तो मेरे पास ग्राहक आते हैं और मैं रोज़ निकालता हूँ तो मुझे पता चल जाता है कि अभी पैसा निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। गाइज अभी इसमें नेक्स्ट कमेंट आता है सुधीर मौर्य, पंद्रह दिसंबर हो गया अभी तक नहीं हुआ, इसका मैंने आंसर कर दिया। उसके बाद ठाकुर निर्वेश प्रताप सिंह, ये मेरे बहुत अच्छे व्यूवर हैं, रोज़ वीडियो मेरे देखते हैं, इन्होंने कमेंट किया है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। एटीएम से नहीं निकल रहा है भाई। भाई आपको तो पता ही है कि एटीएम से अभी पैसा नहीं निकल रहा है, क्योंकि अभी एटीएम चेंज करवाना पड़ेगा या फिर से केवाईसी वगैरह करवानी पड़ेगी। क्या ये बैंक की तरफ से ऑफिशियल कोई भी न्यूज़ नहीं है, जैसे आएगी मैं आपको बत-, बताऊंगा। इन्होंने और भी कुछ कहा है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। बढ़िया भाई, बस पैसे नहीं निकल रहे हैं, परेशान हो गया हूँ, क्योंकि मैं घर से, घर पे नहीं हूँ, कोटा में हूँ और यहाँ पैसे ही नहीं निकल रहे हैं। तो भाई मैं आपकी भावना को समझ सकता हूँ, बट यार मेरे हाथ में ऐसा कुछ भी नहीं है। जल्दी नि-, जैसे निकलना शुरू होगा मैं आपको पक्का बताऊंगा वीडियो बना के, बस चैनल के साथ आप बने रहिएगा। Thank you so much इतना सारा प्यार देने के लिए। अब नेक्स्ट कमेंट की ओर चलते हैं। ये है नदीम सिद्दीकी, इन्होंने कमेंट किया आज पंद्रह तारीख है, अभी तक नहीं चालू हुआ भाई, बताइए चालू होगा भाई तो तुरंत बताऊंगा आप लोगों को। नेक्स्ट कमेंट है एम के सानी की तरफ से, इन्होंने कहा है कि भाई मेरा बारह हज़ार रुपया पेंडिंग हो गया है, क्या करूं कुछ बताइए। भाई उसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, ये आपका पैसा आपको रिटर्न मिल जाएगा। बस ये कुछ कमेंट थे भाई जो मैंने आप लोगों को बता दिए, और वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। लगभग लगभग मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी यहाँ पे ले लिए हैं, पिक कर लिए हैं जो आप मेरे को इम्पोर्टेंट लगता था। उसके बाद अभी नेक्स्ट क्या अपडेट आता है और नेक्स्ट वीडियो मेरी होने वाली है कि अगर आपने Purvanchal Bank का अकाउंट अपना दिया हुआ है स्कॉलरशिप वगैरह में या गवर्नमेंट की कोई भी, अ, जो है स्कॉलरशिप या गवर्नमेंट की कोई भी ऐसी साइड है जहाँ पे अकाउंट नंबर लगना चाहिए था और आपने Purvanchal Bank का लगाया हुआ है, तो वो उसमें पैसा आएगा या नहीं आएगा, ये सब आपको नेक्स्ट video में पता चल जाएगा। बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और जो बताऊंगा वो सही बताऊंगा। Thank you so much guys इतना सारा सपोर्ट करने के लिए। बाकी मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।